वर्ष 2015 में आपके सभी परिश्रम सफल होंगे। निजी और आर्थिक जीवन में विशेष परिवर्तन आने की संभावना होगी। लोभ और मोह से दूर रहने की ज़रूरत है। उपहार मिलने पर आप खुश न हों, बल्कि ईश्वर का धन्यवाद करें। अपने परिवार के बुजुर्गों का तथा बड़ों का विशेष आशीर्वाद लेने से आपके कार्य बल से नहीं बल्कि बुद्धि से होने की संभावना होगी। विशेष सामान्य दृष्टि से आपके लिए यह वर्ष शांति और सुखद हेतु है। दूसरों की भलाई और मदद करने से आपको पुण्य फल प्राप्त होगा। अपने जीवन के कुछ विशेष निर्णय अपने बुजुर्गों से लेकर करें। ग्रहों की दशा आपके मानसिक और आत्मिक उन्नति की वृद्धि में सहायक सिद्ध होगी। इस वर्ष कार्य क्षेत्र में आपके अपने अधिकारियों और मित्रों से अच्छे संबंध बने रहेंगे। साथ साथ मिलकर कार्य करना आपको सही दिशा की ओर ले जा सकता है। वर्ष 2015 में आपका व्यावसायिक जीवन और कार्य दोनों नए नए अवसरों की ओर जाने में सफल होंगे। आपके जितने भी कार्यक्रम और योजनाएं होंगी, साथ ही वह निश्चित रूप से आपको प्राप्त होने की संभावना है। जीविकोपार्जन और व्यवसाय में अपने पद पर पदोन्नति करने का भी संयोग है। आप अपना कार्य क्षेत्र बदलने की भी सोच करेंगे, परंतु आप अपनी आंतरिक शक्ति के अनुसार ही कोई निर्णय पर पहुंचें। अपने व्यावसायिक उन्नति और विकास के लिए भी आप अपनी पूर्ण आशाओं और प्राथमिकताओं को समझ लें। इस वर्ष आपको प्रेम संबंधी अनुभूति होगी, किंतु कुछ समय के लिए आपको कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही साथ अगर आप परिवर्तन लाना चाहें तो भी आपकी मनोकामनाएं आपको घेर सकती हैं, इसीलिए उचित दिशा की ओर अपना कदम ले जाने की आवश्यकता होगी। अपने जीवन साथी को यह उचित कार्य करके दिखाएं ताकि वह आपसे प्रसन्न हो सके और आपकी प्रशंसा करे, ताकि आपका गृहस्थ जीवन आनंदमय हो सके। अपने जीवन में किसी प्रकार से अतिक्रमण के लिए या किसी प्रकार की बेबुनियादी बात के लिए आप परेशान ना हों। आपके जीवन में सामान्य तौर पर यह वर्ष 2015 शांति ही शांति बनाए रखने में आपको पूर्ण मदद करेगा।
इस वर्ष आप अपने निर्धारित आय व्यय का उचित रूप से वहन कर सकेंगे, किंतु आप बिना चाहे और बिना सोचे समझे व्यय करने की ओर अग्रसर हो सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ सावधान होना होगा। आपकी सावधानी ही आपको इस वर्ष 2015 की आर्थिक स्थिति से संतुलित और नियंत्रित रख सकने में मदद कर सकती है। आप अपनी पूरी इच्छाओं को स्वीकार नहीं कर पाएंगे, इसीलिए आप उचित समय की प्रतीक्षा करने में सक्षम रहें। आपको अपनी आय से बचत करने की बहुत ही ज़रूरत है, इसीलिए आपको बचत करनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में आपका मार्ग कठिन हो सकता है। व्यापार में सौदेबाजी न करें, परिणाम गलत भी हो सकते हैं। इसमें आपको सावधानी बरतनी ही चाहिए। आपका स्वास्थ्य इस वर्ष पिछले वर्षों की तुलना में सही रहने की संभावना है। आपकी शारीरिक, मानसिक और आत्मिक उन्नति से आपके स्वास्थ्य लाभ में कोई रुकावट नहीं होगी। जीवन में आनंद ही आनंद मिलने के आसार हैं। इस राशि के लोगों में वर्ष के अंत में कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के आसार हैं, किंतु प्रमुख चिकित्सा प्रदान करने और चिकित्सा व्यय से स्वस्थ होने में आपको सुधार होगा। अपना ध्यान रखें, आपको पेट में तथा तंत्रिका प्रणाली में गड़बड़ होने की संभावना हो सकती है, जिसके लिए आप अपना आहार और खान-पान सही रखें, विश्राम करें और संतुलित आहार लें। नशीली चीज़ें आपको नुकसान देंगी। इस वर्ष आपको कई प्रकार के लाभ प्राप्त हो सकते हैं, क्योंकि इस वर्ष पहले भाग में बृहस्पति देव की उन्नति लाभ भाव में अंकित की गई है। राशिफल 2015 के अनुसार आपके घर परिवार, मित्र सखा लोग भी कुशल होंगे, किंतु राहु देव ग्रह के प्रथम भाव में उपस्थिति को देखते हुए अपने अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होगा। आपके काम व व्यवसाय तथा शिक्षा के लिए यह वर्ष का पहला भाग काफ़ी अच्छा होगा, लेकिन वर्ष के दूसरे भाग में इस राशि के लोगों को सावधानी बरतनी होगी। आपके इस वर्ष में खर्चे आदि बढ़ सकते हैं, स्वास्थ्य भी बीच-बीच में खराब हो सकता है, इसीलिए आपको संयम से काम लेना होगा। समझदारी से काम लेना बहुत आवश्यक है। नियमित रूप में अपने घर के पास जो भी पीपल का वृक्ष हो उसमें पानी देना आपके लिए शुभ होगा।
राहु देव ग्रह की पूजा करना आपके लिए फलदायी है। ज़्यादा जानकारी के लिए ज्योतिष आचार्य से भी आप संपर्क कर सकते हैं। AskGanesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।